Hello my dear students, welcome back to my channel Shubham lecturer. जितने भी हमारे स्टूडेंट इस बार हैं 12th में और जिनको 2025 बोर्ड एग्जाम देना है, उनके लिए आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, क्योंकि आज के इस video mein maine आपके लिए लेकर आया हूं class 12 Hindi का एक वायरल पेपर। ऐसे ही 2025 में आपके हिंदी का पेपर आने वाला है, तो आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, क्योंकि बहुत सारे हमारे स्टूडेंट हैं जिनको 2025 में हिंदी का पेपर देना है, वो सोचते हैं सर हमारा पेपर कैसा आएगा, आप पेपर को सॉल्व करा के दीजिए। तो आज मैं आपको 12th Hindi का जो ये वायरल पेपर है ना, पूरे 100 नंबर का जो पेपर है, इसको मैं सॉल्यूशन के साथ बताने वाला हूं। पेपर कोड अपने दिमाग में रख लेना स्टूडेंट, क्योंकि सबसे स्पेशल चीज यही है और इस बार ऐसे ही पेपर आपके एग्जाम में आने वाला है। इस पेपर से बहुत सारे क्वेश्चन इस बार आपके एग्जाम में आएंगे। तो देखिए 2025 सामान्य हिंदी, यहाँ पे पेपर कोड रहेगा, पूर्णांक 100 नंबर का रहेगा, समय 3 घंटे 15 मिनट रहेगा। निर्देश कुछ आपको दिए गए हैं कि प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। मतलब स्टार्टिंग के 15 मिनट आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ना है, वो तो सिंपल सा है, ठीक। अब देखिए हम पूरे पेपर को सॉल्व करेंगे स्टेप बाय स्टेप। इस क्लास को देखना बिल्कुल मिस मत करना, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन इस क्लास में हैं, इस पेपर में है, सारे के सारे क्वेश्चन 5 स्टार वाले हैं। देखो आपका हिंदी का पेपर जो है स्टूडेंट, वो दो खंड में डिवाइड होता है। एक तो आपका खंड का रहेगा 50 नंबर का पूरे ये रहेगा, और दूसरा आपका खंड खा रहेगा, वो भी 50 नंबर का रहेगा। टोटल 100 नंबर का क्वेश्चन आपका रहता है, ठीक है। अब देखिए खंड का में जो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा वो हिंदी साहित्य का बहुविकल्पीय प्रश्न रहेगा। मतलब आपको स्टार्टिंग में 10 बहुविकल्पीय प्रश्न दिए जाएंगे, एक एक नंबर के, यानी कि 10 नंबर आपको मिलेगा। 5 क्वेश्चन जो रहेंगे वो भैया हिंदी गद्य साहित्य से होंगे और 5 क्वेश्चन हिंदी पद्य साहित्य से होंगे। तो पहले इसको हम देखते हैं, फिर गद्यांश, पद्यांश, जीवन परिचय, कहानी, खंडकाव्य, ये सब रहेगा। फिर आगे खंड खा में हम चलेंगे। अब चलेंगे, अभी तो समय है ना, अभी देखिए आगे आगे देखिए होता है क्या। देखो फर्स्ट का का है हरिशंकर परसाई की रचना है। इसमें से कौन सी रचना है जो हरिशंकर परसाई जी की है? आपको सही ऑप्शन अपनी कॉपी में लिखना होगा। हिंदी की कॉपी कैसे लिखते हैं वो भी मैंने आपको पहले ही बता दिया, आप लोग सर्च करना 12th Hindi की कॉपी कैसे लिखें, Shubham lecturer, आपको क्लास मिल जाएगा। देखो हरिशंकर परसाई जी की रचना इसमें से कौन सी है? कल्प वृक्ष, धरती के फूल, तब की बात और थी, या फिर मेरे विचार। देखो भैया तब की बात और थी, ये जो रचना है ना, ये हरिशंकर परसाई जी की रचना है। और हरिशंकर परसाई जी जो हैं, इनका एक चैप्टर भी है आपके 12th Hindi में, तो आप इनका जीवन परिचय पढ़ लीजिए भैया। ये एक, ये ऐसे ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते रहेंगे, मतलब उनकी रचनाओं को पढ़ लेना, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ज्यादातर उसी से रिलेटेड आते हैं। खा वाला क्वेश्चन देखो, एक एक क्वेश्चन का मैं आंसर बताऊंगा। देखो वारिस कहानी संग्रह, मतलब वारिस जो कहानी है वो किसकी रचना है, मतलब इसको किसने लिखा है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का, प्रो जी सुंदर रेड्डी जी का, मोहन राकेश का, या फिर अज्ञेय का। देखो वारिस जो कहानी है वो मोहन राकेश जी की रचना है। आपका थर्ड ऑप्शन यहाँ पे भी सही होगा। आप लोगों को अगर इसका, इस क्वेश्चन का आंसर पता है ना, तो जैसे मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूं आप लोग फटाफट आंसर देते हुए चलिए, क्योंकि इससे ये होगा प्रूफ कि आप कितने स्मार्ट स्टूडेंट हैं और आपकी तैयारी कितनी अच्छी है। ठीक है, तो आप लोग मैं क्वेश्चन पढ़ूं उससे पहले आपका आंसर आना, आ जाना चाहिए, क्योंकि अब आप लोग तैयारी कर रहे हैं और बहुत सारे स्टूडेंट फिफ्टी परसेंट से ज्यादा तैयारी कर चुके हैं। गा देखो, आलोचनात्मक कृति कालिदास की लालित्य योजना के लेखक कौन है? मतलब आलोचनात्मक एक रचना है कालिदास की लालित्य योजना, इसके लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, मोहन राकेश या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो भैया इसका देखो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन कर दीजिएगा, दो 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 बार हो गया है, ठीक है। लेकिन इसका जो राइट आंसर होगा भैया वो डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी होगा। मतलब आलोचनात्मक कृति जो है कालिदास की लालित्य योजना, इसके लेखक डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। अब देखिए आपके हिंदी गद्य में डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का एक चैप्टर है अशोक के फूल। तो आप क्या कीजिए, इनका जीवन परिचय पढ़ लीजिए, इनका साहित्यिक परिचय और इनकी रचनाओं को पढ़ लीजिए। देखो इन्हीं की रचना से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन आ गया, आपका जीवन परिचय भी कंप्लीट होगा, साथ में ऐसे ऐसे क्वेश्चंस का आंसर भी आप दे लेंगे बहुत आसानी से। तो डबल एक तीर से दो निशाना भैया। घा देखो, संस्मरण विधा की रचना है, इसमें से कौन सी रचना है जो संस्मरण विधा की है? दीप जले शंख बजे, बाजे पैलिया के घुंघरू, अरे आयावर रहेगा याद, या फिर तब की बात और थी। तो इसका राइट आंसर होगा दीप जले शंख बजे। ये जो रचना है ना, ये संस्मरण विधा की रचना है। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी तो हमें पूरे, अभी तो हम, मापी है मुट्ठी भर जमी हमने, अभी तो पूरा आसमान बाकी है, अभी तो हमने पांच नंबर भी कंप्लीट नहीं किया। चलो अंगा नंबर, वासुदेव शरण अग्रवाल की रचना, इसमें से कौन सी रचना वासुदेव शरण अग्रवाल जी की है? अब देखो ये भी आपके हिंदी में है, तो इनका जीवन परिचय पढ़ लो भैया। जितने भी लेखक और कवि है ना, सबका जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय और उनकी रचनाओं को पढ़ लो। जीवन परिचय का नंबर भी आपका कंप्लीट होगा और साथ में ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपका आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। तो अंतराल, त्रिशंकु, तट की खोज या वागधारा, भैया वागधारा जो है ये वासुदेव शरण अग्रवाल जी की रचना है। तो फर्स्ट वाले क्वेश्चन में यहाँ पे दो कर दीजिएगा। देखो फर्स्ट वाले क्वेश्चन में पांच क्वेश्चन थे, पांच एक एक नंबर के पांच नंबर आपका कंप्लीट हुआ। ये हिंदी गद्य साहित्य के बहुविकल्पीय प्रश्न थे। इस video को आप लोग लाइक करते हुए चलना, लाइक का टारगेट है सिर्फ एक हजार लाइक का। अगर आप लोग एक हजार लाइक तक इस video को पहुंचाते हैं ना, मैं आपको ऐसे ही सारे सब्जेक्ट की क्लासेस दूंगा विथ सॉल्यूशन, ठीक है।
चलो दूसरे का का देखो। अब जो दूसरे का का है ना, ये हिंदी पद्य साहित्य का बहुविकल्पीय प्रश्न होगा, क्योंकि 10 नंबर के बहुविकल्पीय प्रश्न आते हैं। 5 आते हैं हिंदी गद्य साहित्य से और 5 आते हैं हिंदी पद्य साहित्य से। देखो कामायनी में सर्गों की संख्या है। देखो कामायनी एक रचना है, महाकाव्य है, आपको पता होगा ये किसकी रचना है, बताओ जल्दी से कमेंट बॉक्स में। भैया हम पहले ही बता देते हैं, ये जो रचना है ना, ये जयशंकर प्रसाद जी की रचना है कामायनी, बहुत फेमस है, इसलिए मैं आंसर दे रहा हूं। अब एक क्वेश्चन मैं आपसे कर रहा हूं, उसका आंसर आप लोग देना। आप लोगों को बताना है यामा किसकी रचना है। यामा, यहां पे मैं लिख देता हूं यामा, ठीक है। देखते हैं कितने स्टूडेंट इसका सही आंसर देते हैं। सबको कमेंट करना है, खुद को सबको प्रूफ करना है। देखो कामायनी में कितने सर्ग हैं ये आपसे पूछा जा रहा है, 12, 14, 15, 17, कितने सर्ग हैं कामायनी में? तो भैया इसका थर्ड ऑप्शन सही होगा, 15 सर्ग है। कामायनी में टोटल 15 सर्ग हैं। खा देखो, वैदेही वनवास के रचयिता कौन है? वैदेही वनवास के रचयिता कौन है बताइए, जल्दी से बताएं आप लोग, क्योंकि बहुत सिंपल सा है। इनका जो, इनकी जो चैप्टर है, इनका चैप्टर हमारे हिंदी पद्य में है। देखो मैथिली शरण गुप्त, महादेवी वर्मा, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय या फिर अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध। भैया अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध जी की रचना है वैदेही वनवास, और इनका एक चैप्टर है हमारे 12th में पवन दूतिका। तो आप क्या करना, इनकी रचनाओं को, इनके जीवन परिचय सबको पढ़ लेना भाई, दो दो काम आपका हो जाएगा। गा देखो, तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष है, मतलब तीसरा सप्तक कब प्रकाशित हुआ? तीसरा सप्तक सन 1951 में, सन 1959 में, सन 1978 में या फिर सन 1987 में। तो तीसरा सप्तक जो प्रकाशित हुआ वो सन उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, तीसरा सप्तक। सिंपल सा है। एक क्वेश्चन मैं फिर से आपसे करता हूं, क्योंकि क्वेश्चन जितना हम करेंगे ना, आप जितना आंसर देंगे उतने एक्सपर्ट होते जाएंगे आप। चलो आप लोगों को बताना है तार सप्तक कब प्रकाशित हुआ। तार सप्तक, इसका ट्रिक मैंने आपको बताया है, आप लोग कमेंट करके बताना है इसका प्रकाशन वर्ष क्या है। चलो घा वाला क्वेश्चन, सुमित्रा नंदन पंत को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, मतलब सुमित्रा नंदन पंत जी को उनकी किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? अब सुमित्रा नंदन पंत जी भी हमारे 12th Hindi में हैं, इनका चैप्टर है, ठीक है। चलो लोकायतन पर, चिदम्बरा पर, कला और बूढ़ा चांद पर या फिर पल्लव पर। तो भैया इसका राइट आंसर होगा कला और बूढ़ा चांद पर। सुमित्रा नंदन पंत जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार कला और बूढ़ा चांद पर मिला था। अंगा नंबर, रामधारी सिंह दिनकर की रचना, इसमें से कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर जी की है? परशुराम की प्रतीक्षा, ऐसा कोई घर आपने देखा है, पृथ्वी पुत्र, स्वर्ण किरण। तो परशुराम की प्रतीक्षा इनकी रचना है। ये भी हमारे 12th Hindi में इनका भी चैप्टर है। तो मैंने ये देखो 5 नंबर का ये भी हो गया, टोटल मिलाकर 10 नंबर का बहुविकल्पीय प्रश्न हो गया।
ये 10 क्वेश्चन देखने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि आपके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं वो ज्यादातर आपके हिंदी के जो चैप्टर के जो लेखक और कवि हैं उनकी रचनाओं से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। चलो भैया गद्यांश पे हम लोग चलेंगे, आगे बढ़ते चलेंगे। पूरे 100 नंबर का पेपर है तो टाइम तो लगेगा ही, टाइम दोगे तो एक दिन आपका भी टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा। चलो दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, पूरे 10 नंबर का। देखो आपको एक गद्यांश दिया गया है यहां से लेकर यहां तक, इसके नीचे 5 क्वेश्चन दिए गए, पांचों का आंसर दो। 5 क्वेश्चन नहीं कि दो दो नंबर के, पांचों का आंसर दो, 10 नंबर ले जाओ। नहीं पता है तो अथवा लगा होगा, आप ये वाला कर सकते हैं, यहां से लेकर यहां तक गद्यांश है, इसके नीचे 5 क्वेश्चन है, दोनों इजी हैं। देखो सब हम फर्स्ट वाला करेंगे, सेकंड वाला आपका काम है होमवर्क। देखो इसको पढ़ो पहले, फिर क्वेश्चन का आंसर देंगे। देखो मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट्र का दूसरा अंग है। पृथ्वी हो और मनुष्य ना हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। पृथ्वी और जन दोनों के सम्मिलन से ही राष्ट्र का स्वरूप संपादित होता है। जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। पृथ्वी माता है और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी के पुत्र है। माता भूमि पुत्रो अहम पृथिव्या, मतलब भूमि माता है, मैं उसका पुत्र हूं। भैया धरती हमारी माता है। जन के हृदय में इस सूत्र का अनुभव ही राष्ट्रीयता की कुंजी है। मतलब भूमि माता है, मैं उसका पुत्र हूं, ये अगर हमारे हृदय में है तो यही हमारी राष्ट्रीयता की कुंजी है। इसी भावना से राष्ट्र के निर्माण के अंकुर उत्पन्न होते हैं। अब देखो क्वेश्चन क्या है फर्स्ट, ये किस पार्ट का है, कोई पहचान सकता है? भैया राष्ट्र यहाँ पे आया है, यहाँ पे राष्ट्र का स्वरूप राष्ट्र आया है, यहाँ पे राष्ट्रीयता आया है, कहीं पे राष्ट्र का स्वरूप भी आया है। देखो यहीं पे होगा, आ, देखो पृथ्वी, ये देखो राष्ट्र का स्वरूप चैप्टर का नाम ही आ गया, यानी कि ये राष्ट्र का स्वरूप चैप्टर का गद्यांश है और इसके लेखक हैं वासुदेव शरण अग्रवाल जी। अब इसके क्वेश्चन का आंसर देते हैं। देखो मैं अभी आपको क्वेश्चन का आंसर तो बता दूंगा ढूंढ ढूंढ के, लेकिन इसको सॉल्व कैसे करना है अगर ये जानना है भैया तो आप लोग सर्च करें class 12 Hindi इंपॉर्टेंट गद्यांश Shubham lecturer. आपको मैंने 5 जो सबसे इंपॉर्टेंट गद्यांश है वो एक ही वीडियो में बताया, जाकर देखना, 10 नंबर कंप्लीट कर लेना, ठीक है। चलो या फिर या फिर सब कुछ आप देख सकते हैं वहां पे, ठीक है। देखिए फर्स्ट, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। देखो संदर्भ लिखना मैंने पहले ही आपको बताया था, मतलब पाठ का नाम और लेखक का नाम लिखना होता है। तो पाठ का नाम राष्ट्र का स्वरूप, लेखक का नाम वासुदेव शरण अग्रवाल। संदर्भ लिखते कैसे हैं वो आप लोग गद्यांश वाले वीडियो में जाकर देख लेना, ठीक है। चलो दूसरा, लेखक ने राष्ट्र का दूसरा अंग किसे कहा? तो देखो यहाँ पे लिखा है मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट्र का दूसरा अंग है। मतलब लेखक ने राष्ट्र का दूसरा अंग मनुष्यों को कहा है, हम जैसे मनुष्यों को, कि हम राष्ट्र का दूसरा अंग है। तीसरा, राष्ट्र का स्वरूप कैसे संपादित होता है? भैया सिंपल सा है, देखो पृथ्वी और जन दोनों के सम्मिलन से ही राष्ट्र का स्वरूप संपादित होता है। यहां से लेकर यहां तक लिख दो, सारे क्वेश्चन का आंसर इसी गद्यांश में दिया रहेगा, तो काहे पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में। चलो चौथा, लेखक के अनुसार राष्ट्रीयता की कुंजी क्या है? तो देखो लिखा है यहाँ पे, माता भूमि पुत्रो हम पृथिव्या, मतलब भूमि माता है, मैं उसका पुत्र हूं। जन के हृदय में इस सूत्र का अनुभव ही राष्ट्रीयता की कुंजी है। मतलब यही चीज अगर हमारे अंदर ये है कि भूमि हमारी माता है, मैं उसका पुत्र हूं, ये अगर हमारे हृदय में है तो यही राष्ट्रीयता की कुंजी है। सिंपल सा है। पांचवा, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। मतलब देखेंगे अगर आप ध्यान से तो यहां से लेकर यहां तक जो हमारा है इसके नीचे रेखाएं आपको दिख रही हैं, इसका अपनी भाषा में व्याख्या लिखना है। खुद क्रिएट करके लिख दो भाई, नंबर पूरा मिलेगा, टेंशन नहीं लेने का। तो ऐसे आप लोग लिखो। अब मैंने क्वेश्चन का आंसर तो बता दिया ढूंढ ढूंढ के, लेकिन आपको लिखना कैसे अगर ये जानना है तो आप लोग या तो फिर हिंदी की कॉपी कैसे लिखें, Shubham lecturer सर्च करके देख लीजिए, या फिर आप class 12 Hindi इंपॉर्टेंट गद्यांश Shubham lecturer कुछ भी सर्च करोगे मिल जाएगा भाई, ढूंढोगे तो मिल जाएगा। चलो ये दूसरा वाला गद्यांश आप खुद कीजिएगा, मैं बता देता हूं। देखो यहाँ ये अशोक के फूल चैप्टर का गद्यांश है और इसके लेखक जो हैं वो है, इसके कवि, सॉरी इसके नहीं लेखक, इसके लेखक हैं डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। तो ये आपको खुद करना, ये पढ़ना और इन पांचों क्वेश्चन का आंसर देना। स्क्रीनशॉट ले लो, इसको खुद से करो, क्योंकि होमवर्क जब तक आप खुद प्रैक्टिस नहीं करोगे ना, practice makes a man perfect, practice एक आदमी को परफेक्ट बनाती है। तो आपको परफेक्ट बनना है तो प्रैक्टिस करना पड़ेगा रे बाबा। चलो अब पद्यांश पे आते हैं। ये देखो भैया फोर्थ नंबर क्वेश्चन। अब देखिए स्टूडेंट फोर्थ नंबर जो हमारा क्वेश्चन है ये पद्यांश रहेगा, जैसे गद्यांश दिया जाता है ना ऐसे पद्यांश रहता है हिंदी पद्य से। देखो निम्नलिखित दिए गए गद्यांश पर आधारित, सॉरी दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। 10 नंबर का पूरे रहेगा भाई, सेम वही प्रोसेस, आपको एक पद्यांश यहां से लेकर यहां तक दे दिया गया, इसके नीचे 5 क्वेश्चन आपको गिफ्ट में दिए जाएंगे, वही सेम प्रोसेस, 10 नंबर आपको मिलेगा। देखो गद्यांश जितना इजी होता है ना, पद्यांश उतना इजी नहीं होता। आपको इसका हिंदी मीनिंग आना चाहिए तो आप अच्छे से कर लेंगे। मान लीजिए आपको नहीं पता है तो दूसरा अथवा लगा के आपको दिया जाएगा, यहां से लेकर यहां तक दे दिया गया समझ लो, और इसके नीचे 5 क्वेश्चन दे दिए गए। तो आपको दोनों में से जो भी पता है आप कर सकते हैं भाई, आपकी मर्जी, मैं चाहे ये करूं मैं चाहे वो करूं, मेरी मर्जी। देखो पढ़ते हैं इसको खूब ध्यान से, खूब प्यार से पढ़ेंगे, फिर इसका हम लोग आंसर आपको पूरा बताएंगे। देखो लज्जाशीला पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आए, होने देना विकृत वसना तो ना तू सुंदरी को, जो थोड़ी भी श्रमित हुआ हो गोद ले श्रांति खोना, होठों की यो कमल मुख की म्लानताएं मिटाना, कोई क्लांता कृषक ललना खेत में जो दिखावे, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना, जाता कोई जलद यदि हो व्योम में तो उसे ला, छाया द्वारा सुखित करना तप्त भूतांगना को। ये हमारे पवन दूतिका पाठ का पद्यांश है, इसके कवि हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओम जी। मतलब राधा जी पवन से कहती हैं, पवन का मतलब वायु, पवन को दूत बनाकर वो श्री कृष्ण जी के पास भेजना चाहती हैं और वो कहती हैं लज्जाशीला पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आवे, मतलब वो श्री कृष्ण जी के विरह में जलती हुई राधा जो है पवन दूतिका से सबको समझाते हुए कहती हैं कि हे पवन दूतिका, लज्जाशीला पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आवे, मतलब अगर तुझे मार्ग में कोई लज्जाशील या लाजवंती स्त्री दिखाई दे होने देना विकृत वसना तो ना तू सुंदरी को, तो तू उसके वस्त्रों को मत उड़ाना। देखो विकृत मतलब उड़ाना मत, ठीक है, वसना उसके वस्त्रों को, ठीक है, मतलब तुम उसके वस्त्रों को मत उड़ाना, ठीक है। जो थोड़ी भी श्रमित हुआ हो गोद ले श्रांति खोना, अगर वो थोड़ी सी भी थकी हुई लगे तो उसे अपनी गोद में लेकर उसकी थकान मिटा देना। होठों की और कमल मुख की म्लानताएं मिटाना, साथ ही उसके होठों और कमल सदृश दिखने वाले मुख की मलिनता को हर लेना। फिर कहती हैं कोई क्लांता कृषक ललना खेत में जो दिखावे। फिर वो कहती हैं कि यदि तुझे मार्ग में खेत में काम करती हुई कोई थकी हुई स्त्री दिखाई दे, कोई किसान की स्त्री दिखाई दे, कृषक ललना का मतलब किसान की स्त्री, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना, तो धीरे धीरे उसको उसके पास पहुंचकर उसको स्पर्श करके उसकी थकान को मिटा देना। क्योंकि जब कोई बहुत ज्यादा काम करता है ना, गर्मी लग जाती है भैया, तो अगर थोड़ी हवा चल जाए मजा आ जाती है, तो ये पवन हवा ही है, ठीक है। जाता कोई जलद यदि हो व्योम में तो उसे ला। फिर वो कहती हैं अगर जाता कोई जलद मतलब कोई बादल, जलद का मतलब होता है बादल, यदि हो व्योम, व्योम का मतलब आकाश में, तो उसे लाना। मतलब वो कहती हैं कि अगर तुझे आकाश में बादल दिखाई दे तो उसे उसके पास लेकर आना, छाया द्वारा सुखित करना तप्त भूतांगना को, और उस भूतांगना को, उस स्त्री को छाया के द्वारा सुखित कर देना, ठीक है। भूतांगना का मतलब स्त्री होता है। अब इसके नीचे क्वेश्चंस हैं, देखिए फर्स्ट है, दिए गए पद्यांश के कवि एवं कविता का नाम लिखिए। भैया कवि का नाम है अयोध्या सिंह उपाध्याय, कविता का नाम है आ, क्या नाम है कविता का, पवन दूतिका। तो इसको भी मैंने आपको स्पेशली बताया, जब आप लोग सर्च करेंगे class 12 Hindi इंपॉर्टेंट पद्यांश Shubham lecturer, आपको पद्यांश वाला वीडियो मिल जाएगा, जाकर देखना, मजा आएगा। दूसरा, राधा पवन दूतिका से राह में पथिकों के साथ कैसा व्यवहार करने को कहती है, मतलब राधा जी पवन दूतिका से राह में पथिकों के साथ परोपकार का व्यवहार करने को कहती हैं। मतलब आप परोपकार का व्यवहार करना, उसके वस्त्रों को मत उड़ाना, ठीक है, वही सारी चीजें वो कहती हैं इसमें, ठीक है। चलो तीसरा, इस पद्यांश में कवि ने किसका चित्रण किया है, ये क्वेश्चन काफी ज्यादा स्पेशल है, मतलब सिंपल सा है, मतलब इस पद्यांश में कवि ने किसका चित्रण किया है। इस पद्यांश में जो है कवि ने राधा जी और पवन के बीच जो वार्तालाप हुई है ना, उसका चित्रण किया है। वो चौथा, इस पद्यांश में कौन सा अलंकार है, आप लोग कमेंट करना कि आखिर इस पद्यांश में अलंकार कौन सा है। पांचवा, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, मतलब यहां से लेकर यहां तक का आपको व्याख्या करना है, सिंपल सा है, कुछ है नहीं। पद्यांश का मैं स्पेशल वीडियो आपको प्रोवाइड करा चुका हूं, जाकर देख लेना। देखो अथवा लगाए आप दूसरा कर सकते हैं, ये किस चैप्टर का है, देखो मैं नीर भरी दुख की बदली, स्पंदन में चिर निस्पंद बसा, क्रंदन में आहत विश्व हंसा, नयनों में दीपक से जलते, पलकों में निर्झरली मछली। ये हमारे गीत थ्री, देखो महादेवी वर्मा जी की एक रचना है गीत थ्री, ये उसी से लिया गया। तो एक ही करना है आपको, इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप इसको खुद सॉल्व करना। इसे पद्यांश का वीडियो मैं आपको पहले भी प्रोवाइड करा चुका हूं, टेंशन मत लेना, कमेंट करोगे और भी क्लासेज आ जाएंगी।
अब चलते हैं भैया जीवन परिचय पर, जो फिक्स होता है आपका नंबर। देखो, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख करो, शब्द सीमा 80। मतलब तीन लेखक आपको दिए जाएंगे, तीन में से किसी एक लेखक का आपको साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी रचनाओं को लिखना है। पूरे 5 नंबर आपको मिलेंगे, जैसे वासुदेव शरण अग्रवाल, प्रो जी सुंदर रेड्डी और डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, तीनों में से किसी एक लेखक का आप साहित्यिक परिचय देकर उनकी रचनाओं को लिखिए। देखो, मैंने जीवन परिचय का एक बहुत स्पेशल क्लास आपको प्रोवाइड करा, आप लोग सर्च करना class 12 Hindi इंपॉर्टेंट जीवन परिचय Shubham lecturer, आपको क्लास मिल जाएगा। मैंने 6 जो सबसे इंपॉर्टेंट जीवन परिचय है ना, कवि और लेखक दोनों का, वो मैंने आपको बता दिया, कैसे लिखना है, क्या करना है, सब कुछ। तो जाके देखो भाई, नंबर पूरा मिलेगा। ऐसे लेखक के बाद कवि का भी आता है। निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचना पर प्रकाश डालिए, शब्द सीमा 80, 5 नंबर। देखो तीन कवि हैं, मैथिली शरण गुप्त, सुमित्रानंदन पंत, महादेवी वर्मा, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको लेखक और कवियों में से पा-, तीन लेखक तीन कवि का याद कर लो भाई, काम हो जाएगा। 10 नंबर आपका कंप्लीट, 5 इनका 5 इनका। तो आप लोग जाकर सर्च करो यूट्यूब पर class 12 Hindi इंपॉर्टेंट जीवन परिचय Shubham lecturer, क्लास मिल जाएगा, ढूंढोगे तो मिल जाएगा। चलो कहानी पे चलते हैं भैया, 6 नंबर कहानी 5 नंबर की आती है और ये 100 नहीं 101% ये फिक्स होता है। देखो पंचलाइट और बहादुर, पंचलाइट बहादुर ध्रुव यात्रा, तीन कहानी अगर आप लोग पढ़ लेते हो ना भैया, आपका 5 नंबर कोई काट ही नहीं सकता। बस दोनों का उद्देश्य और सारांश दोनों पढ़ लेना। देखो पंचलाइट अथवा बहादुर कहानी का सारांश लिखो। देखो पंचलाइट या बहादुर किसी एक का आपको सारांश लिखना है। मान लीजिए दोनों नहीं पता तो अथवा लगा है। ध्रुव यात्रा कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, तो आप ध्रुव यात्रा कहानी का उद्देश्य लिख दीजिए। मतलब कितने ऑप्शन है, 3 ऑप्शन है, तीनों में से एक ही करना है। चाहे आप पंचलाइट कहानी का सारांश कर दें, चाहे बहादुर कहानी का सारांश कर दें, या फिर ध्रुव यात्रा कहानी का उद्देश्य लिख दें, तीनों में से एक ही करना है। नहीं कर सकते, बहुत ईजी है। तो मैं यही कहूंगा कि आप पंचलाइट, बहादुर, ध्रुव यात्रा तीन कहानी को पढ़ लो, आपका 5 नंबर बिल्कुल 100% फिक्स रहेगा। चलो 7 नंबर पे चलते हैं मेरे भाई। अब खंड काव्य पे आते हैं। खंड काव्य जो होता है ना, ये भी फिक्स होता है 100%। देखो स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, 5 नंबर, शब्द सीमा 80। देखो श्रवण कुमार, रश्मि रथी, मुक्ति यज्ञ, त्यागपथी, सत्य की जीत, आलोक वृत्त। इसको मैं क्यों नहीं बता रहा हूं, देखो आप लोग यूपी से हैं, चलो ठीक है हम भी यूपी से हैं, लेकिन यूपी में आप किस जिले से हैं? देखो खंड काव्य एक ऐसा टॉपिक है जो हर जिले में, मतलब कुछ जिलों में श्रवण कुमार होगा, कुछ में रश्मि रथी होगा, किसी में मुक्ति यज्ञ होगा, मतलब ये जिला वाइज डिवाइड किया गया है। तो आप अपने जिले का खंड काव्य मुझे कमेंट कर देना, और इस पर मैं वीडियो इसलिए नहीं बनाता खंड काव्य पर क्योंकि भाई अलग-अलग जिलों में अलग-अलग होता है। मान लीजिए मैं त्यागपथी पर बना दूं, मेरे यहाँ त्यागपथी है, तो अब कुछ बच्चे कहेंगे सर हमारे यहाँ तो सत्य की जीत है। तो ये एक ऐसा टॉपिक है ना जो आपको खुद से पढ़ना होगा, ठीक, यही एक टॉपिक है जो अलग-अलग होता है, तो इसको आप लोग पढ़ लेना। बाकी खंड खा हमारा आता है, देखो खंड का हमारा कंप्लीट हुआ, इसमें हमने देखा क्या-क्या देखा, ध्यान से समझो।
दस नंबर का बहुविकल्पीय प्रश्न, दस नंबर का गद्यांश, दस नंबर का पद्यांश, दस नंबर का जीवन परिचय, पांच नंबर की कहानी, पांच नंबर का खंड काव्य, टोटल पचास नंबर आपका हो गया। अब चलते हैं हम खंड खा पे भैया। खंड खा भी पचास नंबर का रहेगा, हिंदी व्याकरण ये सब रहेंगे, संस्कृत रहेगा इसमें। देखो खंड खा आठवें का का क्वेश्चन, देखो खंड का, खंड खा में सबसे पहले होगा संस्कृत का गद्यांश। पहले संस्कृत के गद्यांश और पद्यांश रहेंगे सात सात नंबर के, यानी कि चौदह नंबर आपको संस्कृत के लिए मिलेगा। फिर हिंदी व्याकरण के क्वेश्चंस रहेंगे। चलो देखते हैं। देखो ये दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद करो। जैसे याज्ञवल्क्य उवाच नावा अरे मैत्रेय, देखो ये किस चैप्टर का है, ये आपके आत्मज्ञ एवं सर्वज्ञ चैप्टर का है, ठीक है। मैं चैप्टर का नाम बता देता हूं, इसको आप खुद से पढ़िएगा, क्योंकि देखो भैया मैंने आपको हिंदी संस्कृत का गद्यांश भी बता रखा। आप लोग यूट्यूब पे जाएंगे, सर्च करेंगे class 12 Hindi Sanskrit इंपॉर्टेंट गद्यांश Shubham lecturer, आपको क्लास मिल जाएगा, जाकर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट है वो क्लास। और आगे आगे मैं आपको और भी क्वेश्चंस बताऊंगा। यहाँ पे मैं ये बता दे रहा हूं कि हाँ ये इस चैप्टर का है, और दो तीन चैप्टर मेरे नजर में चार चैप्टर हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो आपका है पवन, ओ सॉरी, एक आपका है जातक कथा, एक है संस्कृत भाषा या महत्वम, एक है महामना मालवीय और एक है पंचशील सिद्धांता। अगर आप इन चारों चैप्टर का हिंदी अनुवाद कर लेते हैं ना और चैप्टर को पहचानना आता है आपको, भैया नंबर सात आपका बिल्कुल फिक्स रहेगा। नहीं जानते देखो अथवा लगा है, इसमें भी दो ऑप्शन रहते हैं। देखो ये संस्कृत साहित्य साहित्य से आदि कवि वाल्मीकि महर्षि व्यास कवि कुलगुरु कालिदास अन्य च भाषा भारत, ठीक है। ये किस चैप्टर का है? ये संस्कृत भाषा या महत्वम चैप्टर का गद्यांश है। तो मैंने बताया संस्कृत भाषा महत्वम चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप क्या कीजिए, जो मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट चार चैप्टर बताया ना उसको आप जाकर देख लीजिए, बहुत स्पेशल क्लास है वो। तो बाकी हिंदी संस्कृत के गद्यांश पे मैं ऑलरेडी आपको वीडियो प्रोवाइड करा चुका हूं। खा वाला देखो, अब संस्कृत का पद्यांश आएगा सात नंबर का, ये हंड्रेड वन परसेंट फिक्स होता है भैया। सात नंबर देखो, दिए गए पद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद करो। देखो ना मे रोचते भद्रम वा उलूकस्य विशेषणम अक्रुद्धस्य मुखम पश्य कथम क्रुद्धो भविष्यति। मतलब ये हमारे जा, जातक कथा का एक शीर्षक है उलूक जातकम, ये उसी से लिया गया है। वैसे अथवा जो लगा है दूसरा है सुखार्थी ना कुतो विद्या, विद्यार्थी ना कुतो सुखम, सुखार्थी व त्यजेत विद्याम, विद्यार्थी व त्यजेत सुखम। अब ये हमारे सुभाषित रत्नावली चैप्टर का है। तो इसमें एक चीज याद रखना, मैं बता देता हूं, दिमाग में रख लेना, सुभाषित रत्नावली चैप्टर एक ऐसा टॉपिक चैप्टर है ना जिससे आपके पद्यांश आते ही आते हैं। बाकी ये जो दिया गया है ना, ये सब तो एक एक श्लोक आपके एक दो चैप्टर में दिए गए हैं, उसको पढ़ लेना, लेकिन सुभाषित रत्नावली चैप्टर के जितने भी श्लोक हैं सारे के सारे आपके जुबान पर उसका मीनिंग होना चाहिए और आपको पहचान में आना चाहिए, ये ध्यान रखना मेरे भाई। चलो नाइन नंबर देखते हैं। देखो ये अब आ गया मुहावरे एवं लोकोक्तियां। देखो निम्नलिखित मुहावरों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य प्रयोग कीजिए, 2 नंबर। जैसे दाल में काला होना, इसका मतलब होता है कुछ गड़बड़ होना है। वाक्य प्रयोग आप कुछ भी कर दीजिए, जैसे लिख दीजिए सुरेश तुम रात भर इधर उधर सड़कों पर घूमते रहते हो, जरूर दाल में कुछ काला है। या महेश कर सकते हो, रमेश कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा, तलवार की धार पर चलना मतलब कठिन कार्य करना, ठीक है, जैसे हमारे वीर जवान बॉर्डर पे तलवार की धार पर चलते हैं भाई। टका सा जवाब देना मतलब साफ इनकार करना, ठीक है। चांदी काटना मतलब बहुत धन अर्जित करना, बहुत धन कमाना, तो ये इसका मतलब होगा। आपको चारों में से एक ही करना है, मैंने चारों के चारों आपको बता दिए। अब चलते हैं भैया आपठित गद्यांश पे, ये टॉपिक आपको जानना जरूरी है। अब देखो आपठित गद्यांश जो है मेरे भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे 5 नंबर का आता है। देखो ये गद्यांश दिया गया इतना बड़ा, इसके नीचे 3 क्वेश्चन रहेंगे, 5 नंबर आपको मिल गया। नहीं जानते तो अथवा लगा, ये दूसरा वाला दिया गया, इसके नीचे 3 क्वेश्चन रहेंगे, आप लोग इसका भी आंसर ले सकते हैं। मतलब सिंपल सा है, दोनों में से एक ही करना है। हम पढ़ लें थोड़ा सा, आपको बता दें एक आइडिया, बहुत सिंपल है। मतलब इसको पढ़ो, फिर 3 क्वेश्चन दिए जाएंगे, इसका आंसर आपको इसी गद्यांश में मिलेगा। ये आपठित गद्यांश है मेरे भाई, इस ये आपके चैप्टर्स में नहीं मिलेगा। जैसे अभी जो मैंने गद्यांश बताया वो आपके चैप्टर में मिल जाएगा, लेकिन ये नहीं। देखो, प्रकृति सदैव प्रस्तुत रहती है औरों के लिए, यह हमें सिखाती है कि हम भी बिना किसी भेदभाव के औरों के लिए प्रस्तुत रहें, उपलब्ध रहें। नदियां बहती हैं औरों के लिए, वृक्ष फल फलते फूलते हैं, छाया देते हैं औरों के लिए, सूरज प्रकाश देता है, जीवन देता है, चांद शीतलता देता है। इन्होंने कहा अपना प्रकाश पुंज लपेट समेटा है। नदियां कहाँ अपने को बांध कर रखती हैं, फिर हम क्यों अपने को बांध कर रखते हैं। ये कृपणता तो मेरी समझ में अपराध है, ये भीषण आत्मस्वार्थ है। हम समझते हैं कि जो कर रहे हैं वो अच्छा कर रहे हैं, लेकिन ये भारी भूल है। अगर हम किसी को अपना ज्ञान, संपदा, सदायता संपदा से सहायता नहीं पहुंचा रहे हैं तो कुछ पलों के लिए उसे कष्ट होगा। संसार विशाल है, कहीं ना कहीं उसका काम हो जाएगा, कोई ना कोई उसकी सहायता कर ही देगा। लेकिन हम हमें कृपणता, असहायता, अदया की ग्रंथ विकसित होती रहेगी, जो अंततः मनोरोग के रूप में परिणत हो जाएगी। तो फर्स्ट है, प्रकृति से व्यक्ति को क्या शिक्षा मिलती है। मतलब प्रकृति से व्यक्ति को शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा औरों के लिए प्रस्तुत रहना चाहिए। क्योंकि देखो भैया क्या है कि नदियां बहती हैं औरों के लिए, वृक्ष फलते फूलते हैं, छाया देते हैं औरों के लिए। मतलब वृक्ष हमें जो, जैसे आम का पेड़ है वो हमें आम का फल देता है, वो हमें देता है, वो खुद नहीं खाता, वो औरों के लिए है, ठीक है। वो हमें छाया देता है हम सभी के लिए, वो खुद नहीं छाया लेता है, ठीक है। तो यही चीज है। दूसरा, वृक्ष, सूर्य, चंद्रमा तथा नदियों के कार्यकलापों का क्या लक्ष्य है? मतलब वही लक्ष्य है कि वृक्ष छाया देते हैं, फल देते हैं औरों के लिए, ठीक है, नदियां बहती हैं औरों के लिए, यही सब उसका अर्थ है। तीसरा, मानव के किस विचार को भारी भूल माना गया है? देखो यहाँ पे लिखा है क्या है, भारी भूल है, मैंने कहा था। ये देखो, हम समझते हैं कि हम जो कर रहे हैं वो अच्छा ही कर रहे हैं, लेकिन ये भारी भूल है, बस यही लिख दो भाई, नंबर मिल जाएगा। मतलब सारे क्वेश्चन का आंसर इसी में मिलेगा मेरे भाई, इतना तो ढूंढ के आप लिख ही सकते हो, इतना तो आप लोग स्मार्ट हो ही, ठीक है, जितना हम समझते हैं। चलो ये भी हो गया हमारा। इलेवन का का देखते हैं अब हम लोग। निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखिए। शब्द युग्म है, देखो जैसे फर्स्ट है सकल सकल, इसका सही अर्थ क्या होगा ये आपको बताना है, जो पहले उसका अर्थ पहले, जो बाद में उसका अर्थ बाद में, एक नंबर पूरे मिलेगा। देखो सकल सकल अर्थ क्या होगा, पदार्थ और संपूर्ण, संपूर्ण और खंड, आकृति और प्रकृति, मुख और संकालु। भैया सकल सकल का जो सही अर्थ होगा वो हो जाएगा आपका बी वाला ऑप्शन, संपूर्ण और खंड। इस सकल का मतलब होता है संपूर्ण, इस सकल का मतलब होता है खंड, तो दूसरा बी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। दूसरा अंश अंशु, इसका सही अर्थ क्या होगा, भाग और सूर्य, सूर्य और भाग, भाग और किरण, किरण और अणु। भाई इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देना, देखते हैं कितने स्टूडेंट इसका राइट आंसर देते हैं। आपको पूरा नहीं लिखना है, ए सही है कि बी सही है, आपको ऐसे लिख देना है, ए इज राइट या बी इज राइट, जो भी होगा आप कमेंट कर देना। ये देखो भैया अनेकार्थी शब्द, देखो निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए, दो नंबर का पूरे आएगा। देखो जैसे अमृत, अमृत को और किन नामों से जानते हैं, मैं बोल रहा हूं आप लोग प्यार से लिख लेना कॉपी पेन में। देखो अमृत, अमृत को लिखिए आप, इसका अनेकार्थी शब्द लिख सकते हैं, जल, दूध, सुधा, अमर, ये चार मैंने बता दिया, आपको दो ही लिखना है। वर, वर का मतलब, वर का आप लिख सकते हैं दूल्हा, श्रेष्ठ, सुंदर। पयोधर, पयोधर का आप लिख सकते हैं बादल, अस्तन, नारियल, कशेरू। नाक, नाक का आप लिख सकते हैं इज्जत, सम्मान, स्वर्ण, नासिका, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं भैया नाक मत कटाना, इंटर में आपको 99, 95% है लाना, ठीक है, सम्मान, ठीक। चलो गा, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पे आते हैं। निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करके लिखिए, एक दो नंबर दो क्वेश्चन रहेंगे। देखो जिसका नाश कभी ना हो उसको हम क्या कहते हैं, अस्थाई, अविनाशी, अनश्वर या चिरंजीवी। भैया अविनाशी, जिसका नाश कभी ना हो। दूसरा, जिसने राष्ट्र के हित में अपना जीवन बलिदान कर दिया हो उसको क्या कहते हैं भैया, देशभक्त, त्यागी, राष्ट्रपुत्र, शहीद, शहीद कहते हैं। जिसने राष्ट्र के हित में अपना जीवन बलिदान कर दिया हो, जैसे हमारे जो वीर जवान हैं जो बॉर्डर पे निरंतर हम लोगों की रखवाली करते हैं, वो जागते हैं तब हम सो पाते हैं, ठीक है। तो वो अगर शहीद हो जाते हैं, वो अगर राष्ट्र के हित में अपना जीवन बलिदान कर देते हैं तो उनको शहीद माना जाता है, ठीक है, तो शहीद कहा जाएगा। घा देखो वाक्य संशोधन, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। जैसे फर्स्ट है, मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं, इसमें क्या गलती है? देखो इसमें उज्जवल में गलती है, आप लोग इस तरह उज्जवल लिखिएगा, उज्जवल मतलब उ आधा जा आधा जा वाला उज्जवल, ठीक है। दूसरा, मीराबाई कृष्ण भक्त कवि हैं। देखो भैया मीराबाई फीमेल है तो कवित्री लिखना है ऐसे, कवित्री, ठीक है। तीसरा देखो, प्रतिमा को क्षमा मांगना चाहिए, भैया प्रतिमा लेडीज है तो मांगनी चाहिए लिख देना, मांगना को मांगनी। चौथा, हमें सदैव हमेशा परिश्रम करना चाहिए, भैया सदैव लिखो या तो फिर हमेशा लिखो, तो आप हमेशा काट दो, हमें सदैव परिश्रम करना चाहिए। बस यही सारी गलतियां हैं, सही करके लिखो, नंबर ले जाओ। 12 नंबर देखते हैं भैया। अब आते हैं उस टॉपिक पे जो 100% फिक्स होता है। टॉपिक का नाम है रस छंद अलंकार। देखो, वीर रस अथवा हास्य रस का स्थायी भाव के साथ उदाहरण अथवा परिभाषा लिखिए, 2 नंबर। श्लेष अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार का लक्षण अथवा उदाहरण लिखिए, 2 नंबर। दोहा अथवा सोरठा छंद का मात्रा सहित लक्षण उदाहरण लिखिए, 2 नंबर। मतलब ये रस छंद और अलंकार है, दो दो नंबर के आते हैं, 6 नंबर बिल्कुल फिक्स होता है। मैंने एक वीडियो आपको दिया है, सर्च करना जाकर जरूर, रस छंद अलंकार Shubham lecturer. उस वीडियो में मैंने जितने भी रस हैं, जितने भी छंद हैं, जितने भी अलंकार हैं, सबको मैंने बताया है। फिर 15 से 20 मिनट का वीडियो जाकर देख लोगे ना, 6 नंबर आपका ऐसे एग्जामिनर देगा, ले बेटा इस पे तेरा ही हक है। 13 नंबर पत्र लेखन पे आते हैं। देखो, दैनिक समाचार पत्र में प्रकाशित विज्ञापन के आधार पर संविदा सफाई कर्मी पद पर नियुक्ति हेतु संबंधित जनपद के जिलाधिकारी को एक आवेदन पत्र लिखो, 6 नंबर अथवा लगा है। किसी बैंक की स्थानीय शाखा प्रबंधक को अपनी पुस्तक की दुकान खोलने हेतु ऋण प्राप्ति के लिए आवेदन पत्र लिखो। तो दोनों में से आप किसी एक को करिए भैया, और पत्र लिखते कैसे हैं वो हमसे पूछिए, यूट्यूब पर सर्च कीजिए, मिल जाएगा। सारी क्लासेस मैं आपको दे चुका हूं, आखिर मैं पढ़ा किस लिए रहा हूं, आप ही लोगों के लिए। तो चलो 14 नंबर, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर अपनी भाषा शैली में निबंध लिखो, 9 नंबर। जैसे पर्यावरण प्रदूषण, विद्यालयों में स्वास्थ्य शिक्षा का महत्व, शिक्षा का गिरता स्तर, इंटरनेट लाभ और हानियां, भारतीय कृषि एवं विज्ञान। इन पांचों में से किसी एक टॉपिक पर आपको निबंध लिखना है। निबंध में हेडिंग बहुत अच्छे से डालना, मैंने निबंध लिखना आपको बताया है, सर्च करना यूट्यूब पर class 12 Hindi इंपॉर्टेंट निबंध Shubham lecturer, वीडियो मिल जाएगा, उसको देखना, उसमें जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट निबंध है सबको मैंने बताया। 9 नंबर आपका पूरे कंप्लीट कराया है, तो जाकर देख लेना। तो ये हमारा पूरा पेपर भैया कंप्लीट हुआ। 50 नंबर का खंड खा, 50 नंबर का खंड का और खंड खा, 100 नंबर का पेपर हमारा पूरा कंप्लीट हो गया। ज्यादातर मैंने आपको सॉल्यूशन भी दिया, पूरा सॉल्यूशन चाहिए आप लोग कमेंट करना, वीडियो को जितना हो सके लाइक करना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।